हेलो दोस्तों, नमस्कार। MARUTI NANDAN ACADMEY में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आइए कुछ कंप्यूटर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न, कंप्यूटर द्वारा जनरेट रिजल्ट को मानव स्वीकार रूप में परिवर्तित करने का फंक्शन किसका है? यह एक आउटपुट इंटरफेरेंस का काम होता है। आउटपुट डिवाइस का उपयोग डैश के लिए किया जा सकता है। डेटा देखने के लिए और प्रिंट करने के लिए आउटपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है। इनपुट आउटपुट डिवाइस का उदाहरण एक डैश है। टच स्क्रीन एक इनपुट और आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है। आई डैश ओ का मतलब होता है इनपुट और आउटपुट। निम्नलिखित में से कौन हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? इंटरप्रेटर हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है। अगला प्रश्न, डिवाइस जो आपको कंप्यूटर में जानकारी डालने की अनुमति देते हैं इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डेटा दर्ज करने का सबसे सामान्य तरीका डैश का उपयोग है। कीबोर्ड एक सबसे सामान्य तरीका है जिसमें न्यूमेरिकल डेटा दर्ज कर सकते हैं। सूचना जो बाहरी स्रोत से आती है और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में फीड की जाती है, क्या कहलाती है? इनपुट कहलाती है। अगला प्रश्न, एक उपकरण जो न केवल सर्ज प्रोटेक्शन प्रदान करता है बल्कि पावर आउटेज के दौरान कंप्यूटर को बैटरी बैकअप पावर के साथ प्रस्तुत करता है, तो यह यूपीएस कहलाता है। कंप्यूटर मॉनिटर किस प्रकार का एक उदाहरण है? यह एक आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है। आधुनिक कीबोर्ड में आमतौर पर कितनी फंक्शन की होती हैं? ट्वेल्व, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक फंक्शन की होती हैं। डैश डिवाइस को भी हार्डवेयर घटक है जो आपको कंप्यूटर में डेटा और निर्देश दर्ज करने की अनुमति देता है। इनपुट। कंपाइलर द्वारा किस प्रकार की त्रुटि का पता लगाया जा सकता है? सिंटैक्स एरर का पता कंपाइलर के माध्यम से लगाया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है?
कंपाइलर जो है वह ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बल्कि एंड्रॉयड, विंडो एक्सपी, आईओएस सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्नलिखित में से कौन एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है? कंपाइलर एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डैश का उदाहरण है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें हमारे वीडियो को और शेयर करें। धन्यवाद।